हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? तो आज मैंने बनाई है वैसलीन, जो कि हमारे पैरों के लिए होगी। तो इसकी रेसिपी भी मैं आपको बताना चाहती हूँ और आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए देखते हैं। जय श्री कृष्णा, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ स्पेशल जो कि हमारे पाँव के लिए होगा। खाने के लिए तो हम रोज़ाना बना रहे थे, आज हमने फटी एड़ियों के लिए कुछ स्पेशल रेमेडी है। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक सरसों का तेल लिया है, एलोवेरा जूस और ये मोमबत्ती जिसको मैंने तोड़कर इस तरह से कर ली है, और एक ये नारियल का तेल। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। ये एक खाली पैन है, इसमें मैंने एक कटोरी ये सरसों का तेल डाला और उसी के मेजरमेंट से ये एक कटोरी एलोवेरा जूस है, एकदम फ्रेश, जो कि मैंने इससे बनाया है। आप रेडीमेड भी ले सकते हो। तो ये भी मैं इसी के अंदर ऐड कर दूंगी। और उसी के बाद ये मोमबत्ती का पाउडर, ये भी मैं इसमें मिला दूंगी। और ये नारियल का तेल है, जिसको भी मैंने ये इतना इस कटोरी से थोड़ा कम, जितना हमने सरसों का तेल लिया था उससे थोड़ा कम, ये नारियल का तेल भी इसमें मिला देंगे। अब सबको अच्छे से मिक्स होने देंगे। तो इस मिश्रण को मैंने गैस पर रखा है बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो इसको हम अच्छे से गर्म होने देंगे और बीच में एक दो बार हिला देंगे इसको। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको मिक्स होने देंगे और अच्छे से मिक्स होने देंगे इसको। इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर उबाला है मैंने। तो ये फ्रेंड्स एड़ियों के लिए बहुत अच्छा होता है और ये बहुत कम मेहनत में बन जाता है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स वैसलीन एकदम ठंडा हो चुका है। तो हम इसे एक चम्मच की सहायता से एक एयर टाइट जार में भर लेंगे। तो ये तो मैंने इसे इस तरह से भर लिया है एक डिब्बे में। तो इसे रोज़ रात को आप अपने पैरों को अच्छे से वॉश करें और इसे इस्तेमाल करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी है, इससे आपको फ़ायदा हुआ या नहीं। तो thank you friends, मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you very much.